जानकारी मिल रही है कि आपके भाई की हत्या के जो आरोपी हैं सभी आप जेल से बाहर निकल चुके हैं।
जी ये तो हम भी सुने हैं।
जानकारी आपको मिली है, कुछ कहना चाहेंगे इस पर?
मिली।
कोई बात नहीं अभी हुआ है।
अच्छा, सभी आप लोग खुश हैं कि नहीं?
जी। देखिए, खुश हम कैसे रहेंगे, मेरा बेटा जैसे ये लोग अभी जेल से निकल गया, अगर ऐसा ही वो लोग भी करता कि इसे मार पीट करके अंदर भेज देता उनको प्रशासन मंगा करके, तो आज मेरा भी बेटा निकलता, लेकिन ऐसा वो लोग तो किया नहीं। हमारे साथ तो वो लोग बहुत जख्म अपराध किया है।
ओहिने हम पैसाके बल निकालि लेतियै बेटाके।
आपने माफ़ कर दिया क्या?
अखनी माफ करबै? माफ नहि करबै हम। हमर जा जिनगी रहतै तऽ हम माफ नहि करबै। हमर बेटाके उड़ा देलकै, ओकरा माफ करबै? नहि करबै माफ।
मिल रही है कि छोटू के हत्या के आरोपी सभी बाहर निकल चुके हैं, इन बातों में कितनी सच्चाई है?
नहीं बात
हमरो बेटाके जेलमे के दैतियै तऽ हमरो बेटा निकलि जैतियै साल भरिमे। हमर बेटाके दुनिआँ सब उड़ा देलकै तऽ ओ निसाफ कहै छियै ओकरा, हे तोहेँ दिहक निसाफ ओहि सबके। निकलि तऽ गेलै, पैसाके बल निकलि गेलै।
जी नहीं।
लोभ दे रहे थे आप, क्या दे रहे थे?
जी
पैसे से दे रहे थे या कुछ और दे रहे
नहीं नहीं, पैसे ऐसे बता रहे थे ये देंगे वो देंगे, लेकिन ऐसा कुछ मतलब मेरे सामने नज़दीक नहीं आए कोई। पता नहीं है, माँ बाप को जख्म कभी नहीं मिटेंगे, ज़िंदगी भर जब तक जिएंगे तब तक बेटे के लिए जख्म रहेगा दिल में, लेकिन फिर भी क्या करेंगे, संसार में तो जीना है।
थे? कॉम्प्रोमाइज़ को लेकर के बातें उठी भी थी आपके बीच।
कंप्रोमाइज़ क्या मूड में आया, लेकिन हम करेंगे तब तो होगा कंप्रोमाइज़।
आरती क्या बोल रही है इसमें?
देखिए आरती इसमें क्या बोलेंगे, हम उसका गार्जियन हैं। अब तो पहले बेटी बना के रखे थे, अब तो मेरा पुतो है वो।
बड़ी खबर अररिया के छोटू आरती मामले से सामने आ रही है। खबर इतनी बड़ी है कि आप भी चौंक जाएंगे। खबर यह है कि छोटू की हत्या के जितने भी आरोपी थे, नौ के नौ आरोपी थे, सभी जेल में पिछले कुछ महीनों से बंद थे, सभी अब बाहर निकल चुके हैं। इसी बात की पुष्टि के लिए हम छोटू के दरवाजे में पहुंचे हैं और आप देखेंगे छोटू के पिताजी हैं, इनसे हम जानते हैं कि पूरी बात अ, क्या है और इन बातों में, इस खबर में क्या सच्चाई है। जानकारी मिल रही है कि छोटू के हत्या के आरोपी सभी बाहर निकल चुके हैं, इन बातों में कितनी सच्चाई है?
नहीं, बात सही है, सब निकल चुके हैं।
कैसे निकले?
देखिए हाई कोर्ट बेल रिजेक्ट हुआ था, लेकिन इसके बाद जो हम लोग का एक गवाही का टाइम था, सो गवाही में करने के लिए गए थे तो डिस्ट्रिक्ट जज साहब बोले थे कि इसे जून में सबका बेल हो जाएगा, सब निकल जाएंगे बाहर।
अच्छा,
तो इसीलिए करके हम उस पर कोई अथी नहीं किए, छोड़ दिए हम। हम सोचे जब ऑर्डर हो गया है तो हम काहे के लिए रोकेंगे, नहीं किए कुछ हम, बेल हो गया कल।
कल निकले हैं सभी।
हाँ, सात लोग निकले हैं,
कितने लोग निकले हैं कल? इससे पहले कितने लोग निकले थे?
दो निकले थे पहले।
दो निकले थे, तो कुल मिलाकर नौ लोग जेल में बंद थे और सभी बाहर निकल गए।
जी जी नौ, जी जी सब निकल गए।
अच्छा, तो उसके अंदर आपकी भी भागीदारी थी?
क्या चीज़ का?
मतलब जेल से जो बाहर निकले हैं उसमें आपकी भी सहमति थी?
नहीं नहीं, मेरा सहमति क्या होगा, हमारा तो जो कर्तव्य था वो हम करते गए, वो कानून का प्रक्रिया था, निकल गया, बेल हो गया।
हम्म। बेल हो गया।
जी।
और बेल के खिलाफ आपके जो वकील हैं वो आगे नहीं आए?
इसमें खिलाफ हम नहीं किए। जब जज साहब पहले बोल दिए थे कि नहीं जून में सब निकल जाएंगे बाईस तारीख तक में, तो हम इस पर कंपटीशन नहीं किए, छोड़ दिए।
हम्म। छोड़ दिया।
जी।
अच्छा, आप लोगों का कॉम्प्रोमाइज़ हो गया क्या?
नहीं, कंप्रोमाइज़ नहीं हुआ है, ऐसा कोई बात नहीं अभी हुआ है।
अच्छा, सभी आप लोग खुश हैं कि नहीं?
जी। देखिए, खुश हम कैसे रहेंगे, मेरा बेटा जैसे ये लोग अभी जेल से निकल गया, अगर ऐसा ही वो लोग भी करता कि से मार पीट करके अंदर भेज देता उनको प्रशासन मंगा करके, तो आज मेरा भी बेटा निकलता। लेकिन ऐसा वो लोग तो किया नहीं, हमारे साथ तो वो लोग बहुत जख्म अपराध किया है, तो हम उसके ऊपर खुश कैसे रहेंगे?
हम्म। हम्म। ये जख्म बना रहेगा हमेशा के लिए या फिर ख़त्म हो जाएगा?
जी देखिए, जख्म तो कभी मिटता नहीं है, माँ बाप को जख्म कभी नहीं मिटेंगे। ज़िंदगी भर जब तक जिएंगे तब तक बेटे के लिए जख्म रहेगा दिल में, लेकिन फिर भी क्या करेंगे, संसार में तो जीना है।
कॉम्प्रोमाइज़ को लेकर के बातें उठी भी थी आपके बीच में?
लेकिन वो ठीक थी, वैसा ऐसा कुछ नहीं हुआ, हमसे बात कोई बात नहीं हुआ।
कौन आए थे आपके पास?
मेरे पास यहाँ कोई नहीं आए हैं, ऐसे बाहर बाहर आदमी बोल रहे थे, लेकिन कोई नहीं, यहाँ सटे नहीं।
ओ, बाहर बाहर बोल रहे थे, उन्हीं का आदमी थे क्या?
जी जी।
अच्छा अच्छा, वो किन के, आरती के पिताजी की तरफ से थे?
हाँ, उन्हीं का तरफ से थे, धीरेन्द्र यादव की तरफ से।
अच्छा, क्या बोल रहे थे वो?
कंप्रोमाइज़ कर लीजिए, ऐसे वैसे कर लीजिए, लेकिन हमारे पास सटे कोई नहीं।
कोई नहीं सटे, लोभ दे रहे थे आपको?
जी नहीं। जी।
क्या दे रहे थे, पैसे से दे रहे थे या कुछ और दे रहे थे?
नहीं नहीं, पैसे ऐसे बता रहे थे ये देंगे वो देंगे, लेकिन ऐसा कुछ मतलब मेरे सामने नज़दीक नहीं आए कोई।
अच्छा, तो केस को लेकर के कोई दिक्कत भी आपको हुई?
जी।
जिस प्रकार से शुरुआत दौर में आप ये बोल रहे थे कि देखिए इमरान जी केस लड़ने के लिए पैसे हमारे पास नहीं है, हमने आपको एक रास्ता दिया था कि एक काम करिए आप लोग चैनल बना लीजिए, दो रुपये कमाइएगा और हो सकता है उससे उससे आप केस लड़िएगा, जैसे होता है उसे करिएगा। तो पैसे के लेकर के कोई दिक्कत आपको नहीं हुई? नहीं
नहीं ना, दिक्कत कोई नहीं हुआ है, जान करके इसमें कंपटीशन नहीं किए। अब सोचे कि जब जज साहब बोलिए दिए हैं कि से नहीं इसका बेल जून में हो जाएगा, तो काहे के लिए कंपटीशन करेंगे, छोड़ दिए।
कुछ नहीं, छोड़ दिए।
जी।
अब आगे क्या होगा?
देखिए, आगे तो अब तो कानून का प्रक्रिया है, सब गवाही होगा, गवाही होने का बाद फिर जो है हो सकता है कानून उन लोग को बुलाएंगे, यही होगा ना।
वो बुलाएंगे।
हाँ,
मतलब मान लीजिए कि अब ये कॉम्प्रोमाइज़ के मोड में आ गया है केस, है कि नहीं?
कंप्रोमाइज़ क्या मूड में आया, लेकिन हम करेंगे तब तो होगा कंप्रोमाइज़।
आरती क्या बोल रही है इसमें?
देखिए आरती इसमें क्या बोलेंगे, हम उसका गार्जियन हैं। अब तो पहले बेटी बना के रखे थे, अब तो मेरा पुतो है वो, तो वो हमारे जो जैसे हम चलेंगे वैसे वो भी चलेंगे।
हम्म, सही बात,
जी, वो थोड़े हमसे बाइकाट थोड़ी चलेंगे।
बैकआउट में जाएंगे, सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
नहीं।
तो अभी आपने सुना, ये छोटू के पिता उमेश यादव जी हैं जिन्होंने अपनी बातें रखी है। इनका कहना है कि देखिए, इस बार जब बेल फाइल किया गया तो हम उनके अपोज में खड़ा नहीं हुए। हम कोशिश करेंगे कि बाकी घर के जो सदस्य हैं उनसे भी दो बात कर लें और उन, उनका जो भावना है, उनकी जो बात है वो आप तक हम पहुंचा दें। छोटू की मम्मी है, जानकारी मिली कि आपको?
जानकारी मिललै हँ।
अच्छा, सभी लोग जेल से बाहर निकल गए।
आ निकललै तऽ की करबै, जे कानूनके तर्ज गेलै, कानून जे करतै वएह हेतै। हमे इएह कहै छियै जे हमरो निसाफ तू दियैहऽ, जहिने हमर छोटूके मारलकै ओहिने निसाफ तू दियैहऽ।
माफ़ तो
आइ हमरो बेटाके जेलमे के दैतियै तऽ हमरो बेटा निकलि जैतियै साल भरिमे। हमर बेटाके दुनिआँसँ उड़ा देलकै तऽ ओ निसाफ कहै छियै ओकरा, हे तोहेँ दिहक निसाफ ओहिसँ निकलि तऽ गेलै, पैसाके बल निकलि गेलै। ओहिने हमहूँ पैसाके बल निकालि लेतियै बेटाके।
आपने माफ़ कर दिया क्या?
अखनी माफ करबै? माफ नहि करबै हम। हमर जा जिनगी रहतै तऽ हम माफ नहि करबै। हमर बेटाके उड़ा देलकै, ओकरा माफ करबै? नहि करबै माफ।
चाचा बोल रहे थे कि हम,
कलेजा हमर टुकड़ी होइ छै, हमे माफ कए देबै? नहि करबै माफ।
चाचा बोल रहे थे कि जब बेल मिल रही थी तो हमने आ, आ, उनके अपोज के लिए और वकील तक नहीं रखा।
बेल भए गेलै, भए गेलै, ओ पैसाके ऊपर भए गेलै। महज ई जे कहतै कि जे माफ कए देबै, माफ नहि करबै, माफ नहि करबै। हमर कलेजा टुकड़ी होइ छै। बेल भए गेलै, भए गेलै, घरमे छै, आओर कोनो बात नहि। हमरे बेटा ने दुनिआँसँ गेलै, गेलै तऽ गेलै।
इसी जगह पर लगभग 6 जून 2021 को हम पहुँचे थे। पहली खबर हमने यहीं से चलाया था और वो खबर लगभग 15 मिलियन तक देखा गया। पहली खबर वायरल होती है, वो वायरल खबर आप तक पहुंचती है, देश दुनिया तक पहुंचता है और फिर वहीं से कारवां शुरू होती है। आज एक साल के बाद छोटू के हत्या के 9 आरोपी जो थे वो जेल से बाहर निकल चुके हैं। हम मन्नू से भी बातें करने की कोशिश करेंगे कि उनका इस पर क्या प्रतिक्रिया है। आज का दिन कई महीने में दो परिवार के लिए ख़ास है, लेकिन मन्नू से भी पूछेंगे कि आखिर उनकी इस पर क्या प्रतिक्रिया है। उस दिन वहाँ पर छोटू के बड़े भाई भी मौजूद थे। जानकारी मिली आपको कुछ?
हाँ, छूट के आ गया है वो लोग सब।
छूट के आ गया, क्या कहेंगे इस पर आप?
हम्म। अब तो कानून जो किया है बस उसी पर निर्भर है हम लोग को।
छोटू के भाई और आरती के पति मन्नू जी हमारे साथ हैं। जानकारी मिल रही है कि आपके भाई की हत्या के जो आरोपी हैं सभी आप जेल से बाहर निकल चुके हैं।
जी ये तो हम भी सुने हैं।
जानकारी आपको मिली है, कुछ कहना चाहेंगे इस पर?
मिली हम क्या कहना चाहेंगे अब वो तो कानून के हाथ में था वो निकल गया।
कानून का हाथ में निकल गया वो।
हाँ बस।
कोई आप लोगों को उनके साथ कोई गिला शिकवा, कोई बात?
अब तो पप्पे बताएँगे उन्हीं को आता है जो भी होता है।
दो शब्द आरती से भी जानना चाहते हैं कि उनकी क्या इस पर प्रतिक्रिया है।
तो जी नहीं वो नहीं बोल सकता क्योंकि उनका अभी तबीयत ख़राब है। कल भी भागलपुर गए थे तो उल्टी पुल्टी बहुत हुआ कार में कार लगता है उससे भी उसका हालत ख़राब हाँ इसीलिए वो नहीं बोल पाएगी।
उल्टी उल्टी कर रही है, खुशखबरी है क्या कुछ?
नहीं नहीं कार लगता है यानी कि किसी आदमी को किसी आदमी को कार में बैठते हैं तो ना
कार का जो, हाँ, भागलपुर कहाँ ले गए थे आप लोग?
ऐसे छोटू का बरखी हुआ था एक बार सोचे चलो सबको घुमा देते हैं।
पूजा पाठ करने गए थे क्या?
हाँ पूजा पाठ करते मंदिर उंदिर घूमे।
मंदिर घूमने के लिए थे,
बाबा दर्शन करने गए।
बाबा दर्शन करने गए थे। तो सुना आपने, हमें उम्मीद है कि जानकारी आप तक पहुंच गई होगी। जिस प्रकार से मन्नू के आ, मन्नू ने अपनी बातें रखी है और फिर छोटू के जो परिजन हैं सभी ने अपनी बातें रखी है, तो आप तक सच्चाई पहुंच गई होगी और आप समझ गए होंगे। बाकी इसे लेकर के आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि बाकी लोगों तक जानकारी पहुंच पाए। फिलहाल के लिए मुझे इमरान को और सहयोगी एहसान को दीजिए यहीं पर इजाज़त। नमस्कार।